Hello dear children, how are you? I hope you are fit and fine. Today your subject Hindi Shabd Manjari.
Okay, open the book page number twenty. बिना मात्रा के तीन वर्णों के शब्दों से बने वाक्य बोल बोल कर पढ़िए। इसको आपको बोल बोल कर पढ़ना है, ये बिना मात्रा के तीन वर्ण के शब्द है। जैसे आपको इस तरह पढ़ना है, कमल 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 पर पर चरण चरण मत मत रख रख, कमल पर चरण मत रख, ग ग न गगन शहर शहर चल चल, गगन शहर चल, ग ग न गगन म गर मगर मत मत पकड़ पकड़, गगन मगर मत पक पकड़, सड़क सड़क पर पर माता मत झगड़ झगड़, सड़क पर मत झगड़, शहर शहर चल, डगर डगर पर चल, बस बस पकड़, नगर नगर चल चल। इस तरह से आपको इसको बोल बोल कर पढ़ना है। Okay, this is your class work and I am going to give you homework. Page number twenty two. तीन वर्णों से बने शब्दों के इमला कीजिए। तीन वर्णों से बने शब्द के इमला आपको यहाँ पे लिखना है। जैसे यहाँ चमन चमन लिखा हुआ है ना, इस तरह से आपको आपको अलग अलग तीन वर्ण के से बने शब्द आपको टेन लिखना है। Okay, and next page twenty three. समान शब्द ढूंढ कर नीचे रेखा खींचो। महल महल यहाँ पर दिया हुआ है, इसमें से आपको सेम इसी तरह का वर्ड आपको ढूंढ के, शब्द ढूंढ कर आपको इस पर एक लाइन खींचना है, मीन्स एक रेखा खींचना है। यहाँ पे देखिए ऑलरेडी हैव डन ना, तो इसी तरह आपको ये कलम कलम दिया है, तो यहाँ पे आपको कल कलम कलम कहाँ पर है, कलम कलम, तो आपको उसको नीचे डैश करना, लाइन खींचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोष्टक में से सही वर्ड छांट कर रिक्त स्थान भरिए। अब इस ये कोष्टक में कुछ वर्ड दिए हुए हैं, इसको आपको छांट के इन शब्द को आपको पूरा करना है। जैसे स ड़ क सड़क, ह व न हवन, म ग र मगर, भ व न भवन। तो इस तरह से आपको इसको फिल करना है और कॉपी में इसको करना है। Okay, this is your homework. And next page twenty four, अक्षर की जगह बदलकर नए शब्द बनाओ। जैसे यहाँ गरम दिया हुआ है तो इस, इसके अक्षर को आपको इधर से इधर घुमा के बदल के आपको नए शब्द बनाना है। जैसे गरम गरम है तो यहाँ म गरम मगर इसको बना दिया गया। ये जैसे पलक का पलक है तो आप इसको इस तरह से बना सकते हैं, ला प क लपक। इन्हीं वर्ड को आपको इधर उधर करके आपको तीन वर्ड के शब्द बनाना है। ओके, इस तरह से आपको इसको कॉपी में करना है, बुक में करना है। नीचे लिखे शब्दों से तीन वर्णों के तुकांत शब्द बनाओ। यहाँ पे जैसे दिया हुआ है पट पट, तो इस इसी से आपको तीन वर्ण के शब्द बनाना है। जैसे पट पट दिया, झपट, कपट, रपट, इस तरह से ये हर हर दिया हुआ है तो नहर, इस तरह से आपको ये वर्ड आपको फिल करना है। Okay, this is your homework.
And next page twenty five, सही शब्द चुनकर वाक्य पूरा करो। सड़क पर मचल कर मत चल, इसमें क्या भरेंगे, क्या फिल करेंगे? मचल। ओके। समय पर उठ, नज़र पर उठ नहीं होगा बच्चों, समय, इसमें से आपको समय ढूंढ कर यहाँ पे आपको लिखना है समय पर उठ। इस तरह से इस, इस फिल इन द ब्लैंक्स को आपको फिल करना है। नीचे दिया हुआ है चित्रों को पहचान कर उनके नामों पर गोला बनाइए। जैसे इन चित्र को आपको देखकर उनके नाम पे आपको एक सर्कल बनाना, मीन्स गोला बनाना। जैसे ये क्या है, रबड़, तो आपको रबड़, रबड़ पे आपको एक सर्कल बनाना है। ओके, नेक्स्ट है, जैसे ये क्या कर रहे हैं, ये भजन कर रहे हैं, तो आप इसको क्या करेंगे, भजन पे एक सर्कल बना देंगे। ये क्या है, नयन, तो नयन पे आपको एक सर्कल बनाना है। ओके, ये क्या है, बत, ये है बतन, तो आपको बतन पे एक गोला बनाना है। ये क्या है, महल, तो आपको महल पे एक सर्कल बनाना है। ये क्या है, कलश, तो कलश पे आपको एक सर्कल बनाना है। ओके, इस तरह से आपको इसको बुक में करना है। This is your homework and all the homework you have click the pic and send it to my WhatsApp number. Okay, bye bye, we'll meet in next class. Thank you.